Hello all and welcome back to modern history series. Modern history series में हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में Congress सेशंस के बारे में। Congress सेशन को स्टार्ट करने से पहले हम लोग देखेंगे कि आखिर में Congress की डेवलपमेंट कैसे हुई, कौन-कौन से Organizations Congress के बनने से पहले बनाए गए थे, यानी 1885 से पहले बनाए गए थे। फिर हम लोग देखेंगे कि Congress में आखिर में किस तरीके से डेवलपमेंट्स हुए, कैसे ये बना, क्या समिट्स हुए, किस समिट में क्या चीज़ें हुई, और अल्टीमेटली हम लोग बातें करेंगे कि Congress के बाद भी जो Organizations बने थे वो कैसे बने थे और कौन-कौन से Organizations बेसिकली बने थे। This session may be little longer, थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है, but we will try to cover all these things in this single video. फटाफट देखते हैं अगर, तो देखिए सबसे पहले हमने बॉम्बे के जितने भी एसोसिएशंस थे जो Congress से पहले बनाए थे उनका नाम देख लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए अगर हम लोग देखा जाए कि क्या हमें पढ़ना होता है इस पूरे के पूरे सेशन में, तो देखिए हमारे पास तीन चीज़ें हैं। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ही ऑब्वियसली हम लोग बातें कर रहे हैं। तो हमारे पास एक चीज़ है Congress. अब देखिए Congress में आपको ये ध्यान रखना होगा कि आखिर में डेवलपमेंट कैसे हुई है, इस डेवलपमेंट के बाद में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सेशंस हैं, इस इंपॉर्टेंट सेशन की किसने किसने चेयरमैनशिप की है, कौन बेसिकली प्रेसिडेंट रहा है, और कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो डिसीजंस लिए गए हैं उनके बारे में हमें देखना होता है। इसके पहले अगर बात करें कि Congress से पहले, तो बिफोर Congress में अगर देखा जाए तो हमें दो चीज़ों के बारे में केवल पढ़ना है। Organizations कौन-कौन से हैं, इनके प्रेसिडेंट कौन हैं, और एक और अधिक से अधिक चीज़ आप देख सकते हैं कि इनकी लोकेशन बेसिकली ये बनाए कहाँ पर गए थे। सिमिलरली अगर आफ्टर Congress के बारे में भी अगर बात किया जाए तो यहाँ पर भी हमें सेम चीज़, यही ऑर्गेनाइजेशन, इसी के प्रेसिडेंट और इसी की लोकेशन के बारे में ही बेसिकली हमें देखना है। यही इतनी रेलेवेंट चीज़ें हैं हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बातें करेंगे बिफोर Congress जितनी भी चीज़ें हैं, फिर हम लोग Congress के बारे में बात करेंगे और लास्टली हम लोग बातें करेंगे आफ्टर Congress के बारे में। बिफोर Congress अगर देखा जाए तो हमारे पास बॉम्बे के एरिया में अगर आ जाते हैं हम लोग, तो यहाँ पे जो Organizations थे उसमें एक ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, वो है बॉम्बे एसोसिएशन। बॉम्बे एसोसिएशन बनाई गई थी 1852 में और ये डलहौजी के टाइम पीरियड में बनाई गई थी। बनाया किसने था? दादा भाई नौरोजी ने। ये अगेंस्ट ब्रिटिश पॉलिसीज़ के लिए बनाई गई थी। जो भी ब्रिटिश बेसिकली पॉलिसी वगैरह लेकर के आ रहे थे उसी के अगेंस्ट में ये बनाया गया था। ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन से इन्फ्लुएंस होकर के अल्टीमेटली जो ये राजा राधाकांत थे इन्होंने फिर ज्वाइन कर लिया था। इसके बाद में हालांकि लैंड होल्डर सोसाइटी और ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी ये दोनों भी यहाँ पर मर्ज हो गए थे। तो ये सारे अल्टीमेटली आकर के बॉम्बे एसोसिएशन में ही मिल गए थे।
अभी हम लोग लैंड होल्डर सोसाइटी के बारे में बात करेंगे। एक्चुअल में ये जो लैंड होल्डर सोसाइटी थी, ये जितने ज़मींदार थे उनके राइट्स के बारे में बात करती थी। इसी तरीके से बाद में किसान सभा भी बनाई गई थी जो किसानों के साथ में बातें करती थी। तो हम लोग देखेंगे क्या कुछ चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पर जो फैक्ट्स हैं वो यही हैं कि बॉम्बे एसोसिएशन दादा भाई नौरोजी के द्वारा बनाया गया था, जो कि ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन से इन्फ्लुएंस हो गया था। अल्टीमेटली जो लैंड होल्डर सोसाइटी है द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा और जो ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी है जॉर्ज थॉम्सन के द्वारा, ये सब आगे आकर के बॉम्बे एसोसिएशन में मर्ज हो गई थी। इसके अलावा पुणे सार्वजनिक सभा थी, जो कि पुणे सार्वजनिक सभा इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि एम जी राणाडे इसके प्रेसिडेंट थे, बेसिकली इन्होंने ही बनवाया था। इसके अलावा साथ में जी वी जोशी और एस एच चापलूकर भी थे, जिनका नाम आपको याद रखना है। 1870 में बनाई गई थी। इसने क्या किया था, जो गवर्नमेंट और पब्लिक है इन दोनों के बीच में जो गैप था उस गैप को ब्रिज करने की कोशिश की गई थी इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। यहाँ पे ज़मींदार ट्रेडर्स पर फोकस किया गया था, न कि पीजेंट पर। तो एक अलग ही तरीके की सभा थी जहाँ पर ज़मींदार ऑर्गेनाइजेशन आप बोल सकते हैं। और इसके बाद से अल्टीमेटली बनाई गई थी बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, जो 1885 में बनाई गई थी। इस बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन में बेसिकली लोगों में प्रचार करना था, पॉलिटिक्स का प्रचार करना था कि लोग जागरूक हों, लोग अवेयर हों और अपने इंडिपेंडेंस की बेसिकली बातों को जाने पहचाने। तो एक तरीके से involvement of the public in the movement ये कराने के लिए एक अवेयरनेस प्रोग्राम बनाया गया था इस बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के द्वारा। 1885 में बनाई गई थी। कौन कौन थे? बदरुद्दीन त्याबजी, इसके अलावा तैलंग, इसके अलावा फिरोज शाह मेहता और काशीनाथ। जितने भी नाम देखिए हम लोगों ने यहाँ पर बातें करनी है, इन सबको नाम को आपको रट्टा मार करके रखना है। You have no other option except to memorise all these facts, क्योंकि ये एग्जामिनेशन में स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे जा रहे हैं। और आजकल पिछले दो तीन सालों के अगर पास्ट के क्वेश्चन उठा करके अगर चेक करेंगे आप तो हर साल इस पर क्वेश्चन एक बेस्ड बन ही रहा है और मेनली नाम पर ही फोकस किया जा रहा है कि कौन से ऑर्गेनाइजेशन से कौन सा बंदा रिलेटेड है। तो इसलिए नाम आपको ज़ुबानी याद होनी चाहिए, बाय हार्टेड होना चाहिए। आगे अगर देखें तो हमारे पास मद्रास के कुछ Organizations है, जैसे कि मद्रास नेटिव एसोसिएशन बनाई गई थी 1852 में और ये थी गजलू नरसी चेट्टी के द्वारा। तो जीएलएन के नाम से भी आप इन्हें जान सकते हैं। इनका काम क्या था? ये ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन से इन्फ्लुएंस हो गए थे। अब ये ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन क्या है? ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन यही आपका जो बनाया गया था ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, इसी से इन्फ्लुएंस हुए थे और इसी से इन्फ्लुएंस होकर के बॉम्बे में बॉम्बे एसोसिएशन बनी थी और मद्रास में मद्रास नेटिव एसोसिएशन। तो कुछ इस तरीके से आप याद कर सकते हैं कि बॉम्बे इंडिया एसोसिएशन, इससे दो चीज़ें बनी हैं, बॉम्बे एसोसिएशन और आपका मद्रास नेटिव एसोसिएशन। ठीक है, इस तरीके से भी आप याद रख सकते हैं।
इसके अलावा मद्रास की महाजन सभा थी जो कि 1884 में बनाई गई थी, किसके द्वारा? सुब्रमण्यम अय्यर और एम वी रघुवंशी, सॉरी राघवाचारी के द्वारा। थोड़ा सा यहाँ पर राइटिंग उतनी क्लियर नहीं है, बट फिर भी यहाँ पर नाम है क्या? सुब्रमण्यम अय्यर और एम वी राघवाचारी। ये बेसिकली जमींदार और किसानों के बीच में जो भी इशू वगैरह हुआ था उसको दूर करने के लिए ये मद्रास महाजन सभा बनाई गई थी। नाम से ही पता चल रहा है महाजन यानी कि जमींदार और किसानों के बीच में कुछ इशू हुआ होगा, उसी चीज़ को दूर करने के लिए बनाई गई थी। अब इसके अलावा देखिए फॉरेन में भी यानी कि लंदन में भी कई सारे Organizations वगैरह बनाए गए थे। इवन ये ऑर्गेनाइजेशन तो ऑर्गेनाइजेशन Congress के भी जो सेशंस थे वो इंग्लैंड में हुए थे। तो क्यों हुआ था, क्या हुआ था, ये सब भी हम लोग बातें करेंगे। फिलहाल पहले बात कर लेते हैं कि Congress से पहले कौन-कौन से Organizations लंदन में बनाए गए थे। तो एक बनाई गई थी लंदन इंडिया कमेटी 1862 में पुरुषोत्तम दास मुडलियार के द्वारा। यहाँ पर इंडिपेंडेंस स्ट्रगल को इंडियन पीपल जो लंदन में रहते थे उनमें प्रमोट करने की बातें कही गई थी। इसके अलावा लंदन इंडिया एसोसिएशन बनाया गया था 1865 में दादा भाई नौरोजी के द्वारा, और साथ ही साथ में यहाँ पर मेंबर थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी, जो कि बेसिकली Congress के पहले प्रेसिडेंट भी चुने जाएंगे। इसके अलावा बदरुद्दीन त्याबजी भी इसके मेंबर थे। क्या था इनका? इनका भी काम वही था, इंडिपेंडेंस स्ट्रगल को स्प्रेड करना था। एक और बनाई गई थी ईस्ट इंडिया एसोसिएशन 1866 में, और ये भी दादा भाई नौरोजी के द्वारा बनाई गई थी। 1869 में एक ब्रांच जो है वो इंडिया में भी खोल दी गई थी, नाम भी यही था ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, क्योंकि एक ब्रांच खोली जा रही है तो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन का नाम तो बदला नहीं जाएगा, तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन इनका नाम ध्यान रखिएगा, और ये बनाए गए थे 1869 में। क्या काम था इनका? इनका काम यही था कि जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट और पब्लिक है ये स्टेटस ऑफ इंडिया के बारे में बताना था। इंग्लैंड में जा कर के स्टेटस ऑफ इंडिया, कितनी भुखमरी है, क्या पॉवर्टी है, किस तरीके से एक्सप्लॉयटेशन वगैरह किया जा रहा है, इन सब के बारे में बेसिकली जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट है और जो यहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं उनको बताना, ताकि लोग जाने किस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी और ईस्ट इंडिया के बाद ब्रिटिश इंडिया इंडिया में एक्सप्लॉयटेशन कर रही है, गरीब लोगों का खून चूस रही है, ये बातें बताना। इसके बाद अगर बात करें तो बंगाल में कई सारे Organizations थे। इवन बंगाल एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि मोस्ट एजुकेटेड लोगों का एक एरिया था। इसके अलावा जितने भी यहाँ पर लीडर थे वो सब एक तरीके से इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के पायनियर आप बोल सकते हैं कि शुरुआत भी यहीं से हुई थी। तो यहाँ पर क्या है, बंग प्रकाशक सभा एक बनाई गई थी 1836 में, और ये बेसिकली राजा राम मोहन रॉय के जो फॉलोअर्स थे उन्हीं के द्वारा ही बनाई गई थी। क्या नाम था? बंग प्रकाशक सभा। यहाँ पर क्या है, ब्रिटेन के जो एम्प्लॉय थे, बेसिकली ब्रिटिशर्स जो थे और इंडियन एम्प्लॉय जो थे, इन लोगों के बीच में जो एम्प्लॉयमेंट में डिफरेंसेस किए जाते थे, अलाउंसेस को लेकर के, सर्विसेज को लेकर के, छुट्टियों को लेकर के, वो बेसिकली ये बंग प्रकाशक सभा दिखाती थी, बताती थी। इसके अलावा लैंड होल्डर सोसाइटी अभी हम लोगों ने देखा था ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन में, वहाँ पर भी हम लोगों ने देखा था, सॉरी बॉम्बे इंडिया एसोसिएशन में देखा था हम लोगों ने कि लैंड होल्डर सोसाइटी जा करके मिल गई थी। अब ये जो लैंड होल्डर सोसाइटी बनाई गई थी 1838 में द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा और राधाकांत देव के द्वारा। इसके अलावा प्रसन्न कुमार और राजा कली कृष्ण ये भी इसके मेंबर थे। इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा because these are very important things, ठीक है। ये बेसिकली एक ज़मींदारी एसोसिएशन था, इसीलिए इसका नाम भी ज़मींदारी एसोसिएशन भी बोला जाता है। वैसे लैंड होल्डर सोसाइटी को अगर हिंदी में कन्वर्ट भी करेंगे तो आप ज़मींदारी एसोसिएशन ही पाएंगे। यहाँ पर ज़मींदारों के जो लॉ थे उन्हीं के बारे में, उन्हीं के प्रोटेक्शन के बारे में बेसिकली बातें की जा रही थी। तो एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि ज़मींदारों को प्रोटेक्शन दिया जा रहा था इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, लैंड होल्डर सोसाइटी के द्वारा। इसके अलावा बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1843 में आती है। कौन बनाया था? ये बनाए गए थे जॉर्ज थॉमसन के द्वारा और प्यारी चंद्र मित्र के द्वारा। अगेन ये इंपॉर्टेंट नाम है, इन दोनों लोगों के नाम, ऑर्गेनाइजेशन भी इंपॉर्टेंट है, तो ये भी ध्यान रखना है आपको। यहाँ पर क्या किया गया था? अब देखिए, यहाँ पर जो आपकी लैंड होल्डर सोसाइटी है ये ज़मींदारों का पक्ष ले रही थी, लेकिन जो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी थी ये किसानों का प्रोटेक्शन, किसानों के राइट्स के बारे में यहाँ पर बात करती, तो किसानों का पक्ष बेसिकली यहाँ पर लिया जाता था। ऑब्वियस सी बात है, किसान की जब भी बात की जाएगी लैंड होल्डर सोसाइटी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ज़मींदार के प्रोटेक्शन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ज़्यादा किसानों का प्रोटेक्शन इंपॉर्टेंट है। हुआ भी वही, अल्टीमेटली ये बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी भी फेल हो गई थी। लैंड होल्डर सोसाइटी तो फेल हुई हुई, साथ ही साथ में British Bengal British India society भी फेल हो गई थी। बाद में क्या हुआ, बाद में आगे जाकर के यही जो ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन है उसमें ये दोनों के दोनों जाकर के मर्ज हो गए। अब ये जो दोनों मर्ज हुए हैं, इन दोनों के बारे में हम लोगों ने देखिए यहाँ पर डिस्कस किया है। यह आपका है Bombay association, British India association basically ये है, और यहीं पर जा कर के लैंड होल्डर सोसाइटी भी मिल जा रही है और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी भी मिल जा रही है। इसको आप बोल सकते हैं कि बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी, ये दोनों जाकर के अल्टीमेटली मर्ज हो जा रही है, और यही चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस भी किया है। ठीक है, दोनों चीज़ें क्लियर है यहाँ तक। आगे अगर बात किया जाए तो हमारे पास आती है ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, 1851 में बनाई गई थी। किसके द्वारा बनाई गई थी? हरीश चंद्र मुखर्जी और राम गोपाल के द्वारा बनाई गई थी। लैंड होल्डर सोसाइटी मर्ज हो चुकी थी ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन में। बंगाल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन भी मर्ज हो गई थी इसी ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन में। इसने इस जो ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन है इसने क्या किया था कि जब स्टारवेशन का पीरियड चल रहा था, यानी अकाल का जो पीरियड चल रहा था, उसमें बहुत ज़्यादा इसने हेल्प किया था, हर तरीके की हेल्प किया गया था, चाहे वो मनी पावर से हो, मसल पावर से हो, किसी भी तरीके से हो, तो इसको हेल्प किया गया था। इसके अलावा इन लोगों ने डिमांड की थी इंडिगो रिवोल्यूशन के नाम पर कि एक इंडिगो कमेटी भी बना देनी चाहिए ताकि जो इंडिगो कल्टीवेशन के नाम पर एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है, जो फोर्स्ड लेबर किया जा रहा है, उसको भी एक बार रिव्यू किया जा सके। तो ये था आपका British India association. British India association एक हिंदू पैट्रियट नाम से मैगजीन निकालता था। बेसिकली ये पब्लिश की जाती थी हरिश्चंद्र के ही द्वारा, लेकिन कहा जाता है कि ये ऑर्गेनाइजेशन ही है, तो सिंपल सी बात है, ऑर्गेनाइजेशन की आप मैगजीन मानेंगे हिंदू पैट्रियट को। लेकिन अगर पूछा जाए कौन पब्लिश करता था तो नाम बताएंगे आप हरिश्चंद्र का। आगे अगर बात किया जाए तो नेक्स्ट आते हैं हमारे इंडिया लीग। इंडिया लीग 1875 में बनाई गई थी शिशिर कुमार घोष के द्वारा। ये जो शिशिर कुमार घोष है बेसिकली इन्होंने एबीपी मैगजीन निकाली थी। एबीपी मैगजीन का मतलब, एबीपी मैगजीन का मतलब हो गया अमृता बाजार पत्रिका। तो ये बेसिकली एबीपी निकाली गई थी, ठीक है। आगे बात करें क्या करता था ये, ये बेसिकली नेशनलिज्म को स्प्रेड करता था। इसके अलावा इंडियन एसोसिएशन थी 1876 में ओपन की गई थी, किसके द्वारा? सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा, जो कि आईसीएस अधिकारी थे, पहले आईसीएस अधिकारी थे ये। इसके अलावा ए एम बोस, ये भी इस आ, मतलब दिस एस एन बनर्जी के साथ में मिल करके ही इंडिया एसोसिएशन खोले थे। अब देखिए एसोसिएशन उन लोगों ने खोल तो दिया था, लेकिन इसमें कई सारे मर्जर हो गए थे। जैसे एक थी इंडिया लीग और साथ ही साथ में कैलकाटा का स्टूडेंट एसोसिएशन भी मैच मिल गया था यहाँ पर। ये जो कैलकाटा का स्टूडेंट एसोसिएशन है ये ए एम बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा ही बनाया गया था। और इनको अब ये पता चल गया था कि हमारे पास एक अच्छा खासा फोर्स आ गया है। इनफैक्ट ये जो इंडिया एसोसिएशन ये बहुत ही ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा उस समय की बड़ी ऑर्गेनाइजेशन थी। और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसने Congress शुरू में नहीं ज्वाइन किया था, Congress को इसने सेकेंड Session में जाकर के ज्वाइन किया था। ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है कि सेकेंड Session में जाकर के 1886 में जाकर के ये इंडिया एसोसिएशन Congress का एक तरीके से मर्ज हुआ था, या फिर कह लीजिए कि एक तरीके से दोनों आ गए थे। यहाँ पर इंडिया एसोसिएशन इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों हो गया? क्योंकि देखिए एक तो आम जनता भी इनसे आकर के जुड़ रही है और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ स्टूडेंट पावर इनको मिल गई थी, क्योंकि इन्होंने क्या है कि कैलकाटा स्टूडेंट एसोसिएशन के नाम पर पहले स्टूडेंट को इकट्ठा कर लिया था और फिर बाकी चीज़ों को। अब यहाँ पर देखिए हिंदू मुस्लिम का जो विवाद था वो सारा निपट गया, क्योंकि स्टूडेंट के बीच में हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं होता है। They are student and they are only student. तो यहाँ पर स्टूडेंट का रिलेशन होता है, न कि धर्म का। इसके अलावा मिडिल क्लास में भी काफ़ी प्रमोशन किया गया था और इस तरीके से मिडिल क्लास के लोग भी, लोगों का भी इनको सपोर्ट मिल गया था। इन्होंने क्या किया था, सिविल सर्विसेज के खिलाफ एक मूवमेंट निकाला था कि यार तुम एज घटाते आ रहे हो, सिलेबस उल्टा पुल्टा करके रखे हो, इंडियंस को अलाउ नहीं कर रहे हो, ब्रिटेन जा करके देना पड़ता है एग्जामिनेशन को। तो ये सब चीज़ें काफ़ी इररिलेवेंट टाइप की थी कि ये पॉसिबल नहीं है, तो इसके लिए भी आवाज़ उठाया गया था। इसके अलावा प्रेस के एक्ट के लिए, आर्म्स एक्ट के लिए, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के लिए, इन सब के खिलाफ भी आवाज़ उठाई गई थी। और इस तरीके से जो जो दिक्कतें वाली चीज़ थी उन सब चीज़ों को सही करने की कोशिश की गई थी 1876 में। और ये परिणाम यही था कि आगे 1882 में जब रिपन साहब आएंगे तो इन सब चीज़ों को ठीक किया गया था रिपन के द्वारा। इसके बाद ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अभी हम लोगों ने देखा 1866 में दादा भाई नौरोजी ने इसे लंदन में खोला था और अल्टीमेटली 1869 में इनकी एक ब्रांच आप बोल सकते हैं कि इंडिया में भी ओपन कर दी गई थी। ठीक है, तो ये चीज़ है बेसिकली ईस्ट इंडिया एसोसिएशन। हालांकि जो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन है ध्यान रखिएगा ये बॉम्बे में खोली गई थी ना कि बंगाल में, सो यहाँ पर ये इरेलीवेंट हो गया है। ठीक है, आगे बात करें ये काम क्या था इसका, वही काम जो ब्रिटेन में कर रहे थे वही यहाँ पर भी कर रहे थे कि popularisation of Indian grievance so as to influence British public opinion. ठीक है, तो ये काम किया जा रहा था यहाँ पर। ठीक है, राजा राम मोहन रॉय के द्वारा अगर छोटी सी बात कर लिया जाए क्या क्या चीज़ें हैं, हालांकि इनके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। राजा राम मोहन राय क्या क्या मैगजीन निकाले थे, तो संवाद कौमुदी निकाले थे, मिरातुल अखबार निकाले थे, ब्राह्मणिकल निकाले थे। इनकी डेथ कब हुई थी, लंदन में ब्रिस्टन में हो गई थी। ठीक है, क्या क्या इन्होंने ऑर्गेनाइजेशन चलाए थे, 1814-15 में आत्मीय सभा निकाला था इन्होंने, 1816 में वेदांत सोसाइटी, 17 में हिंदू कॉलेज, 25 में वेदांत कॉलेज, 28 में फिर ब्रह्म, ब्रह्म सोसाइटी। इस ब्रह्म सोसाइटी के बारे में भी हम लोगों ने डिस्कशन किया हुआ है, है ना। तो ये चीज़ें बेसिकली राजा राम मोहन रॉय से रिलेटेड हैं। आगे अगर बात किया जाए तो अब हम लोग बातें करते हैं जरा इंडियन नेशनल Congress की डेवलपमेंट कैसे होती है और क्या-क्या हुआ आखिर में। कई सारी बातें हैं, हो सकता है कुछ चीज़ें बुक्स में ना हो और अलग-अलग बुक से बेसिकली कंपाइलेशन किया गया है, सो आप इसे देख सकते हैं। आगे बात किया जाए अगर देखिए इंडियन नेशनल Congress के बारे में, तो इंडियन नेशनल Congress ने पहला session eight twenty eight, to thirty one December eighteen eighty five में बेसिकली बनाया गया था। प्लान ये किया गया था कि हम लोग पुणे में बेसिकली ये फर्स्ट मीटिंग फर्स्ट समिट की जाएगी, लेकिन यहाँ पर डायरिया फैल गया था जिसके कारण से अचानक से जो वेन्यू है उसको चेंज कर दिया गया था, बॉम्बे कर दिया गया था। और बॉम्बे में ग्वालियर टैंक के पास में एक संस्कृत कॉलेज है, संस्कृत स्कूल है, वहाँ पर ये समिट की गई थी। इसके प्रेसिडेंट कौन थे? इसके प्रेसिडेंट थे डब्ल्यू सी बनर्जी। अब ये पूरा का पूरा कार्यभार, सेक्रेटरी और चीज़ें जो भी बनाई गई हैं वो किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा बनाई गई हैं। अब देखिए इस ए ओ ह्यूम के बारे में हमें बड़ा इंपॉर्टेंट है इनके बारे में जानकारी रखना, इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस भी करेंगे। इस समय के गवर्नर जनरल बेसिकली वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड डफरिन थे। 72 डेलीगेट्स आए थे पहले समिट में, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है। अब देखिए Indian National Congress Indian National Congress के नाम से स्टार्ट नहीं हुई थी, ये स्टार्ट हुई थी इंडियन नेशनल काउंसिल के नाम से।
दादा भाई नौरोजी के कहने पर इन्होंने इंडियन नेशनल Congress रखा। सीधी सी बात है, नाम में थोड़ा किक है, तो नाम के किक के लिए ही काउंसिल के जगह पर Congress रख दिया गया। और Congress वैसे भी यूएसए में, जो कि एक बहुत बड़ी डेमोक्रेसी है, वहाँ पर यहाँ की जो पार्लियामेंट है उसी को Congress बोला जाता है, तो इस वजह से भी Congress रखा गया था। लेकिन मेन चीज़ यहाँ पर है कि इसमें किक है, ठीक है। अब देखिए ए ओ ह्यूम के बारे में अगर बात किया जाए, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि देखिए ए ओ ह्यूम के बारे में जो भी बातें हैं, कुछ लोग इसको सपोर्ट भी करते हैं, कुछ लोग इसको निगेट भी करते हैं। कई लोगों का कहना है कि ए ओ ह्यूम एक्चुअल में इंडिया के लिए काम करते थे, इंडिया के लिए, इंडिया की भलाई समझते थे, इंडिया के लिए देखते थे कि एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, तो इनका भी कहना था कि यार कुछ कुछ कर लेते हैं। लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है और इन्होंने ब्रिटिशर्स की बस मदद की थी और कहीं से भी इंडिया को इंडिपेंडेंस दिलाना इनके ऑब्जेक्टिव में नहीं था। तो देखिए एक्चुअल में दोनों बातें ही सही हैं, because जो भी बुक्स हैं, जो भी रिटन टेक्स्ट हैं, उनके बेसिस पर जब भी पढ़ेंगे तो ऑब्वियस सी बात है जिस राइटर ने जैसे टोन में लिखा होगा वैसा ही चीज़ें क्लियर होती हैं। But, uh, this is our responsibility to respect every personality. हमें हर चीज़ को देखना होगा, एनालाइज करना होगा। दोनों ही बातें बेसिकली आपको कहीं पर भी गलत नहीं लगेंगी, दोनों ही करेक्ट हैं। So don't be judgemental with respect to personality. लेकिन खैर बातें दोनों ही सही हैं। कई जगहों पर आपको लगेगा कि हाँ ठीक है, इन्होंने सही भी लिखा है, सही किया है, इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में इन्होंने एक अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन दिया है। और कई पॉइंट पर आपको ये भी लगेगा कि नहीं, इन्होंने क्या है, Congress को एज अ सेफ्टी वॉल्व ही बनाया था। ठीक है, चलिए ए ओ ह्यूम की एक जीवनी लिखी गई थी, बायोग्राफी, किसके द्वारा, विलियम वेडरबर्न के द्वारा। ये जो विलियम वेडरबर्न है आगे जा करके Congress के प्रेसिडेंट भी कई बार बने हैं। सो Congress के प्रेसिडेंट भी ये बने, अभी इनका नाम भी आएगा। देखिए जो ए ओ ह्यूम है ये थियोसोफिकल सोसाइटी के मेंबर थे। थियोसोफिकल सोसाइटी का एक थोड़ा सा आइडियोलॉजी होता है, अगेन don't be judgemental, कुछ बातें यहाँ पर निगेटिव भी बताई जाएंगी, कुछ पॉजिटिव भी बताई जाएंगी, लेकिन आप जजमेंटल नहीं होइएगा। देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में ये कहा जाता है कि ये जो सोसाइटी थी, एक तो ये बाहर की सोसाइटी थी पहली चीज़, दूसरी चीज़ की इस सोसाइटी में एक जो आइडियोलॉजी थी वो ये थी कि इंटरनल गवर्नेंस भले ही लोकल लोगों को दे दिया जाए, लेकिन बाहर से एक्सटर्नली या फिर कह लीजिए कि ओवरऑल जो, ओवरऑल जो कंट्रोल होना चाहिए वो ब्रिटिश का ही होना चाहिए। अब यहाँ से अगर आप पढ़ेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपको ये आइडिया लगेगा कि ये Congress को इसीलिए बनाया गया था ताकि इसे अपने इशारों पर नचाया जा सके, ये काम इसीलिए किया गया था। लेकिन फिर भी हो सकता है ए ओ ह्यूम ने एक रास्ता निकाला हो जो कि ब्रिटिश के भी फेवर में हो और इंडियंस के भी फेवर में हो। अब जैसे one side of the story ये है कि इंडिया में बहुत ज़्यादा डिवाइडेड सेक्शंस बने हुए थे, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन थे, लेकिन वो एक साथ मिल के काम नहीं कर पा रहे थे। और 1857 की वॉर में भी आप लोगों ने देखा था कि वो भी बहुत ही अनऑर्गेनाइज्ड और बहुत ही, अ, मिल कर के नहीं लड़ा गया था, तो इस वजह से भी वहाँ पर हमें लैक ऑफ कोऑपरेशन, यूनिटी सब चीज़ें दिखी थी। तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन थी लेकिन कोऑपरेशन नहीं था, लिंक नहीं था, आपस में डिवीज़न था। तो Congress एक ऑल इंडिया लेवल पर एक ऐसी सोसाइटी, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन निकल के आया था जहां पर इनका रिप्रेजेंटेशन पूरे भारत से हो रहा था। तो कहीं ना कहीं एक आपको आइडिया भी लगेगा, ए ओ ह्यूम ने इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के तौर पे कुछ नहीं किया तो कम से कम इंटीग्रेशन का काम तो किया ही किया। Congress को बनाया अगर तो ऑल इंडिया लेवल पे एक ऑर्गेनाइजेशन को तो इस्टेब्लिश किया ही किया, बाकी Congress वाले आगे अपना काम तो कर ही लेंगे। तो ये काम बेसिकली आप देख सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने स्टूडेंट यूनियन को भी कलेक्ट किया कलकत्ता के, और ये कहा गया कि देखो ऐसा है कि कंट्री को आज़ाद कराना आपकी जिम्मेदारी है। तो बेसिकली एक कलेक्शन का काम, एक तरीके से कोऑपरेशन का काम किया गया। इसके अलावा नेशनलिस्ट लीडर भी यहाँ पर उभर करके आए। Those who think Indians are getting exploited, वो लोग भी यहाँ पर आए और अल्टीमेटली ये जो इंडियन नेशनल काउंसिल है ये बन गई थी। बाद में हालांकि इंडियन नेशनल Congress हो गया था, जैसा कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। 1912 में जो ए ओ ह्यूम है इनकी डेथ हो जाती है। इनको फादर ऑफ Congress कहा गया था इनके डेथ पे। जब इनकी डेथ हो गई थी तब Congress वालों ने इन्हें फादर ऑफ Congress कहा था, ठीक है। और बांकीपुर में बेसिकली इनकी डेथ हुई थी और रघुनाथ नरसिंह उस समय इनके आ, मतलब इस Congress के प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि कहाँ पर हुआ था, तो लोकेशन क्या है डेथ की, और प्रेसिडेंट Congress के इस समय प्रेसिडेंट कौन थे, तो ये दोनों ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा ए ओ ह्यूम को और भी कई नामों से जाना जाता है, जैसे इनको बोला था हर्मिट ऑफ शिमला। अब ये क्यों बोला जाता है, क्योंकि बेसिकली ये एक IAS ऑफिसर थे और शिमला में बेसिकली ये आ गए थे बाद में, तो इस वजह से हर्मिट ऑफ शिमला भी इनको बोला जाता है। सूरत मीटिंग इन्होंने करवाई थी 1878 में। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और अगेन निगेटिव बातें आएंगी। देखिए 1878 में कुछ सीक्रेट, कुछ सीक्रेट डॉक्यूमेंट के बेसिस पर यह पता चलता है कि 1885 में Congress के एस्टैब्लिशमेंट से पहले, यानी 7 साल पहले, सूरत में एक मीटिंग हुई थी, उसमें ए ओ ह्यूम को भी बुलाया गया था और इनफैक्ट ए ओ ह्यूम ने वहाँ पर मेंबरशिप की थी। यहाँ पर इन्होंने अपना एक डॉक्यूमेंट, 7 वॉल्यूम डॉक्यूमेंट मतलब प्रेजेंट किया था और उसमें बताया था कि यार जो भी इंडिया में 1857 टाइप की अगर कोई घटना हुई है तो उसके बाद से कई सारी और भी घटनाएं हो ही रही थी ट्राइबल रिवोल्ट के नाम पे और छोटे-मोटे Organizations, और इनफैक्ट एक जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन ये आपकी बन के आ रही थी जिसका नाम था दिस इंडिया एसोसिएशन। तो कहीं ना कहीं एक डर लग गया था कि यार स्टूडेंट यूनियन भी मिल-, मिलते आ रही है, प्लान कर रही है, मिडिल ब्लैंड भी मिलते आ रहे हैं, पीजेंट मूवमेंट भी हो रहा है, ट्राइबल मूवमेंट भी हो रहा है। तो कहीं ना कहीं 1857 टाइप की चीज़ अगर हुई और ऑर्गेनाइज्ड वे में हो गई तो फिर दिक्कत हो सकती है ब्रिटिश क्राउन को इंडिया में।
इस कारण से एक रास्ता निकाला गया जहाँ पर यह कहा गया कि देखो अगर प्रेशर कुकर में जिस तरीके से अगर प्रेशर बढ़ता है तो सीटी होती है जो कि उस पूरे के पूरे प्रेशर को रिलीज़ कर देती है और आइडिया लग जाता है कि अंदर क्या हो रहा है। तो सेम वैसे ही Congress को भी सेफ्टी वॉल्व के टाइप पे बनाना चाहिए कि अगर देश में कोई माहौल गर्म हो रहा होगा तो आइडिया लग जाएगा, यहाँ से अनाउंसमेंट हो जाएगी और चीज़ें हमें पता चल जाएंगी कि यार कौन सा एक्शन लेना है, कैसे लेना है। छोटी मोटी अगर कोई डिमांड होगी तो उसको पूरा भी कर दिया जाएगा या फिर दबा दिया जाएगा। तो ये एक Congress as a safety valve, ये बेसिकली ब्रेन चाइल्ड था ए ओ ह्यूम का। तो अगेन आप बातें देखेंगे तो कुछ बातें आपको पॉजिटिव लगेंगी, कुछ निगेटिव लगेंगी, दोनों ही बातें सही हैं। अब दोनों ही बातें बेसिकली रिटर्न डॉक्यूमेंट में है जिसे अपने अपने राइटर ने अपने अपने टोन में लिखा है। तो हम कभी जजमेंटल नहीं हो सकते विद रिस्पेक्ट टू पर्सनालिटी, क्योंकि कहीं पर इ-, इनके बेसिकली वर्क कल्चर को ही देख करके चीज़ें की गई हैं। एक तरफ एक एंगल से देखेंगे तो आपको वर्क इनका पॉजिटिव लगेगा, दूसरे एंगल से देखेंगे तो आपको वर्क निगेटिव लगेगा। अब देखिए, एक ब्रिटिश पर्सन कभी भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट नहीं जा सकता है, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट न जाना और इंडिया का फेवर करना ऐसा ज़रूरी नहीं है। ब्रिटिश के अगेंस्ट न जाकर के भी आप इंडिया का फेवर कर सकते हैं। इनफैक्ट बहुत सारे लोग थे जिन लोगों ने, अ, ब्रिटिश का फेवर न करके इंडिया का फेवर किया, और जैसे नेल्ली सेन गुप्ता, इन सब के बारे में आगे हम लोग बात भी करेंगे। लेकिन खैर ए ओ ह्यूम एक बहुत ही डिप्लोमेटिक बंदे थे जिन्होंने दोनों तरीके से एक बैलेंस सोसाइटी बनाने की कोशिश की थी। खैर बहुत बातें हो गई ए ओ ह्यूम के बारे में। बातें करते हैं हम लोग जरा फर्स्ट Congress Session में आखिर क्या हुआ। देखिए फर्स्ट Congress Session में अभी हम लोगों ने देखा 72 डेलीगेट्स थे और उसके बाद से बॉम्बे में ये सबमिट किया गया था। यहाँ पर डब्ल्यू सी बैनर्जी जो है वो प्रेसिडेंट चुने गए थे। यहाँ पर जब इस समिट होती है तो अल्टीमेटली इनके कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे। इनके ऑब्जेक्टिव क्या-क्या थे सुनिएगा ध्यान से। एक डेमोक्रेटिक और नेशनलिस्टिक मूवमेंट चलाने की ज़रूरत है, ये बोला गया था। इसके अलावा पॉलिटिसाइज करिए और लोगों को पॉलिटिकली एजुकेट करिए, उनको बताइए क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं। और इसी सेंस में ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी भी आती है। ड्रेन ऑफ वेल्थ, लोगों को पता चलता है कि भाई यहाँ से एक्चुअल में यहाँ पर पॉवर्टी आ क्यों रही है, और साथ ही साथ में ये भी पता चलता है कि इंडिया में, अ, जो रिसोर्सेज है वो कम क्यों होते जा रहे हैं, दिक्कतें क्यों आ रही हैं। इसके अलावा मूवमेंट के लिए एक हेडक्वार्टर बनाने की भी बात कही गई। Promote full friendly relation among nationalistic political workers from different part of the country. अलग अलग पार्ट में, जैसे मद्रास में, बॉम्बे में, यूपी में, पंजाब में, हर जगह पर इन लोगों ने ये बेसिकली निर्णय लिया, ऑब्जेक्टिव बनाया कि हमें सबके साथ में मिल बांट करके काम करना चाहिए। इसके अलावा develop and propagate anti colonial nationalist ideology, जो भी एंटी कॉलोनियल है उसके साथ में मतलब एक एंटी कॉलोनियल एक आइडिया डेवलप करना था। Formulate and present popular demand before the government with view to verify the people over a common economic and political programme. इसके अलावा carefully promote and nurture Indian nationalhood और develop and consolidate a feeling of national unity among people irrespective of religion, caste and province. तो ये तरीके बेसिकली ये एक तरीके से कह सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव बनाए गए थे Congress के द्वारा फर्स्ट Session में, और इसी पर बेसिकली इनको काम भी करना था। In the very first session early nationalist presented nine resolution. Now point बनाए गए थे, नाइन पॉइंट एजेंडा भी आप इन्हें बोल सकते हैं कि नाइन पॉइंट एजेंडा बनाए गए थे। वो कौन कौन से थे नाइन पॉइंट एजेंडा, उसको भी फटाफट देख लेते हैं। तो देखिए नाइन रेजोल्यूशंस जो फर्स्ट Session में बनाए गए थे उसमें पहला था कि appointment of a commission to inquire the working of Indian administration. मतलब आईसीएस की जो एग्जामिनेशन हो रही है, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स आ रहे हैं, जो आईसीएस अधिकारी आ रहे हैं, उनके भी बातों को देखना कि आखिर में ये एक अपॉइंटमेंट कमेटी बना देना कि आखिर में किस तरीके से ये सारा सिस्टम चलेगा। The commission was to assess Indian administration from 1858 till date. इसके अलावा इंडियन काउंसिल इन लंदन इसको जो है अबॉलिश कर दिया जाना चाहिए। The moderates demanded this and question the authority of secretary of the state to govern India. The moderate were very critical of the functioning of Indian House and Indian Council. इसके अलावा इन्होंने बोला कि जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस है, एक तरीके से बोल दीजिए कि पाकिस्तान का इलाका, ठीक है, तो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर का जो इलाका है, इनफैक्ट यहीं से खान अब्दुल गफ्फार खान भी थे, इनके बारे में हम लोग बात करेंगे। खुदाई खिदमतगार यहाँ से स्टार्ट किया गया था। तो जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस है, यहाँ पर सिंध में और अवध में बोला गया लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनाइए, यानी कि एक तरीके से परिषद बनाइए, छोटी सी आप बोल सकते हैं कि पार्लियामेंट बनाइए। The main demand was constitutional and legislative demand. Legislative demands include increasing the number of Indians in the legislature so that it would be more responsive to people of India. Their demand were not restricted to Central Legislative Assembly alone, but it also extended to provincial legislative assembly. Central level पे भी और प्रोविंशियल लेवल पर भी, दोनों ही बातों पे। इनफैक्ट डायरकी आ ही चुकी थी, आप लोग को पता ही है, डायरकी आ चुकी थी 1919 में, है ना, और इसलिए दोनों ही जगहों पर बातें हो रही थी कि प्रोविंशियल पे भी और सेंट्रल में भी, दोनों ही जगहों पर इंडियंस को बढ़ाइए। Their demand was that Indians should have the right to discuss over the budget, क्योंकि बजट पर डिस्कशन का कोई अधिकार नहीं दिया गया था, तो ये बेसिकली इनकी डिमांड थी। इसके अलावा मिलिट्री पर जो भी ये खर्चे पानी कर रहे थे उस पर रिस्ट्रिक्शन के लिए कहा गया। ये कहा गया कि इस पर जो है एक कमेटी बनाइए, कमेटी बना करके जो मिलिट्री पर खर्चा पानी कर रहे हैं उसको कम करिए। अरे उसको कम करेंगे तभी ना डेवलपमेंट का काम करेंगे और इंडियंस के लिए काम करेंगे। So India was the great strategic importance to the British and cost of maintaining the Indian military was high because the entire colonial operation in Asia was operated through India itself. इसके अलावा सिविल सर्विसेज में भी रिफॉर्म के बारे में बात कही गई थी। अब जैसे लिट्टन ने ऑलरेडी इस एज को नाइनटीन सेवेंटी, सॉरी, 1878 में जैसे कि रिड्यूस कर दिया था, 21 से 19 कर दिया था।
तो जो अर्ली नेशनलिस्ट थे या जो मॉडरेट्स थे, इन्होंने इसके खिलाफ में आवाज़ उठाई थी। Early nationalist also demanded simultaneous holding of civil services examination in India और इंग्लैंड, साथ में करने की बातें कही गई थी। अब देखिए जो 9 पॉइंट एजेंडाज थे या 9 रेजोल्यूशंस थे, ये ultimately Indian council act, Indian council act 1892 में ये निकल करके भी आए थे। तो कहीं ना कहीं Congress जो बनाई गई थी उससे हमें एक कंसीक्वेंस, एक अच्छा खासा रिजल्ट भी मिल रहा था, क्योंकि इन्होंने जो जो पॉइंट उठाए गए थे ultimately most of the them वो एक्सेप्ट हो गई थी। 1892 में इस चीज़ को एक्ट के थ्रू निकाल भी दिया गया था। तो कहीं ना कहीं जो Congress की डिमांड है वो बढ़ते भी जा रही है, लोगों को जो है आगे आते भी जा रहे हैं, ठीक है। तो ये काम किया गया था। चलिए अब जरा देखते हैं वापस से यहाँ पर क्या अर्ली नेशनलिस्ट ने 9 पॉइंट एजेंडाज ले आए थे, वो हम लोगों ने बात कर लिया। Lord Dufferin who was closely watching the activities of Indian National Congress, इन्होंने इस ऑर्गेनाइजेशन को एक माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी बोला। देखिए कई लोगों ने कई तरह की बातें कही हैं, जैसे कि कर्जन बोलते थे कि हम इस Congress को मरते हुए देखना चाहते हैं। जो, अ, डफरिन है, इन्होंने कहा कि बहुत ही छोटे लेवल की कुछ ही लोगों की ये संस्था है। तो thus one can say that benevolently neutral, neutrality of Lord Dufferin turn to bitter hostility. This enraged most of the Indian leaders, and from this point onwards, economic agenda came to the forefront. They demanded presentation of budget in the assembly and they highlighted growth of agricultural labor drain theory, ruin of handicraft industry, rise in rural indebtedness, poverty, famine, depeasantization. मतलब जितने भी प्रॉब्लम्स थे, जैसे कि फेमाइन को लेकर के हो गया, या फिर पॉवर्टी को लेकर के हो गया, या फिर ड्रेन ऑफ वेल्थ को लेकर के हो गया, या फिर आपका पीजेंट मूवमेंट को लेकर के हो गया, या फिर ट्राइबल मूवमेंट को लेकर के हो गया, एग्रीकल्चर को लेकर के हो गया, जो हैंडीक्राफ्ट या एमएसएमई सेक्टर सिंपली बोला जाए इसको लेकर के, इन सबको जो ख़राब किया गया था, जो रून किया गया था, उसके खिलाफ आवाज़ उठनी शुरू हो गई थी। दस जो अर्ली नेशनलिस्ट थे, they thought they, uh, although they had a very limited mass base to spread this message, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ, धीरे धीरे इसकी फेम बढ़ती आ रही थी, लोग जो है इससे जुड़ते आ रहे थे। देखिए जब एक्सप्लॉयटेशन होगा और लोगों को पता चल जाएगा कि हमारा एक्सप्लॉयटेशन होगा, तो ये बात तो सही है कि वो आगे नहीं आएँगे, लेकिन अगर कोई आगे आएगा तो पीछे पीछे चलना जरूर शुरू कर देते हैं। हमारे इंडिया में एक प्रॉब्लम यह है कि कोई लीडर बनना नहीं चाहता है, लेकिन अगर कोई लीड करता है तो फॉलोअर बहुत सारे आ जाते हैं। सो बेसिकली वी वांट, जितने भी इंडियंस हैं they want to be as a follower, और उसमें से कुछ ही ऐसे होते हैं जो लीडर के रूप में आगे निकल कर के आते हैं। तो ये आपको भी एक लीडर के तरीके से बनना है, तो हमेशा कोशिश यही करिए कि, अ, be like a leader, act like a leader, ठीक है, don't be like followers.
Moderates did not want complete independence. इनका कंप्लीट इंडिपेंडेंस का फंडा ही नहीं था। इनको ये कहते थे कि ब्रिटिश हमारे ऊपर में रहें, क्वीन विक्टोरिया के अंडर में ही हम रहें, लेकिन हमें शासन मिल जाए, हमें कंट्रोल करने को मिल जाए, हमें अपना गवर्नेंस करने को मिल जाए। तो यहाँ पर they wanted Indianization of the services. Their effort was that India should be governed by Indians along with collaboration by British. So even in 1904, the popular demand from the moderates were representation in the House of Commons. तो यहाँ पर पूर्ण स्वराज या फिर इंडिपेंडेंस ऐसी कोई भी बातें नहीं थी। इवन जो पूर्ण स्वराज वगैरह है ये सब काफ़ी बाद में 1937 में जा कर के आएगा। 1937 क्या 1939 में जा कर के आएगा, सॉरी 1929 में आएगा। लेकिन फिर अल्टीमेटली क्या है, अभी तक कोई भी ऐसा डिमांड नहीं आ रही है। तो ये पूरी बातें थी। अल्टीमेटली हम लोग बात करते हैं, अगर हम लोग बातें करें कि आखिर में जो ये Congress है इसकी सक्सेस क्या है, तो they represented most progressive force at a time. अब एक तरीके से कह सकते हैं कि ऑर्गेनाइज हो गया, चीज़ें एक साथ मिलकर के आ रही हैं। They were able to create a wide national awakening, क्योंकि अब ऑल इंडिया में जुड़ चुका है, सबका कॉमन इंटरेस्ट है, सब लोग जुड़े हुए हैं और सब हर एक लैंग्वेज के साथ में लोग जुड़े हुए हैं। The need to rally around a common program against a common enemy and above all the feeling of belongingness to one nation. अब यहाँ पर क्या है कि एक नेशन के तौर पर यहाँ पर चीज़ें निकल के आ गई थी और राष्ट्र प्रेम वाली बातें निकल करके आ गई थी। They trained people in political work and popularise modern ideas. They exposed the basically exploitative character of colonial rule, undermining the moral fluctuation. कई लोगों ने अपनी बुक निकाली थी, जैसे कि दादा भाई नौरोजी की जो बुक थी आपकी ड्रेन ऑफ वेल्थ के बारे में, आर सी दत्ता की बुक थी An essay on economic, Indian economy. तो कहीं ना कहीं जितने भी ये रिटर्न डॉक्यूमेंट्स थे, जो बुक्स थी, जो थ्योरीज आ रही थी, ये लोगों को समझ में भी आ रही थी और लोग अब विजुअलाइज कर पा रहे थे और इस तरीके से अवेयरनेस भी होते जा रही थी। Their political work was based on hard realities, not on the shallow sentiment religion. ऐसा कुछ भी नहीं था, बहुत ही नेशनलिस्टिक पॉइंट थे। They were able to establish the basic political truth that India should be ruled in the interest of Indians. Indian he Indian को रूल करें, इंडियन ही इंडियन के साथ आगे बढ़ें। They created a solid base for more vigorous, militant and mass-based national movement in the years that followed. लेकिन कुछ जो है अर्ली फेजेस में इनके साथ में इश्यूज भी आए थे। क्या क्या इश्यूज आए थे? अर्ली जो नेशनलिस्ट थे did a great deal to awaken the national sentiment even though they could not draw the masses to them. अब जैसे जब फर्स्ट समिट हुई थी, फर्स्ट समिट में क्या है, केवल और केवल 72 डेलीगेट्स आए थे। लेकिन जब सेकंड समिट होती है और सुरेंद्र नाथ बनर्जी टाइप के लोग और उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन इंडियन एसोसिएशन है सब मिल जाती है, तो इनकी संख्या में लगातार बढ़ोतरी होती आती है।
जैसे 432, फिर उसके बाद से थाउजेंड से मोर देन थाउजेंड हो जाते हैं, 1200 हो जाते हैं, मतलब इनकी संख्या लगातार बढ़ते जाती है। और एक समय Congress की जब समिट होती है तो वहाँ पर यही डिमांड की जाती है कि पहले सारे लोगों को Congress में जोड़ लो, लोग अगर रहेंगे then only we can spread the awareness campaign. जितनी भी बातें हैं, जो भी ऑब्जेक्टिव है, जो भी हमारे एजेंडाज हैं, उनको हम लोग तभी आगे बढ़ा पाएंगे जब लोग जुड़े रहेंगे। तो एक समय के बाद में यहाँ मेंबरशिप पर ही ज़्यादा फोकस किया गया। The moderate phase of national movement had a narrow social base and the masses played a passive role. This was because the early nationalists lacked political faith in the masses. They felt that there were numerous divisions and subdivisions in the Indian society and the masses were generally ignorant and had conservative idea and thought. खैर ये बात तो आप लोग जानते ही हैं कि जो सोसाइटी थी वो डिवाइडेड थी। सोसाइटी के डिवाइडेड होने के कारण से कई सारी दिक्कतें आ रही थी यूनिटी को लेकर के, कोऑपरेशन को लेकर के, प्लस एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था इंडियंस का इंडियंस के ही द्वारा, तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी यहाँ पर। इसके अलावा डेमोक्रेटिक वेज को इन्होंने वाइडन करने में फेल हो गए थे और बाकी जो डिमांड्स है उनके कारण से भी दिक्कतें आ रही थीं। अब हम लोग जरा बातें कर लेते हैं कि आखिर में Congress के कहाँ कहाँ पर सेशंस हुए, लोकेशंस क्या हैं, प्रेसिडेंट कौन थे और उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें हुई हैं, तो क्या हुई हैं। 1885 में पहली समिट होती है, कहाँ पर? बॉम्बे में होती है। डब्ल्यू सी बैनर्जी इसके प्रेसिडेंट चुने जाते हैं और इसमें 72 डेलीगेट्स आते हैं। हालांकि फर्स्ट सेशन में हम लोगों ने क्या-क्या चीज़ें हुई वो हम लोगों ने डिस्कस ही कर लिया, इनके ऑब्जेक्टिव के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर ही लिया है, बाकी इन्होंने जो 9 पॉइंट एजेंडा दिया था उसके बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस कर ही लिया है। 1886 में फिर दूसरी समिट होती है कलकत्ता में। क्वेश्चन उठता है कि कलकत्ता ही क्यों? एक्चुअल में क्या था कि जब 72 डेलीगेट्स ये आए थे, इसमें से मैक्सिमम वैसे बॉम्बे के थे, लेकिन जो बंगाल थे वहाँ से बहुत ही मिनिमम नंबर के कैंडिडेट्स, मिनिमम नंबर के डेलीगेट्स आए थे, बहुत ही कम नंबर था, तो करीब करीब ये 4 लोग ही केवल थे। तो डिमांड ये की गई कि चलो ठीक है यार, कलकत्ता में चल के पहले यहाँ पर यार अवेयरनेस कैंपेन वगैरह चला देते हैं, Congress के बारे में बता देते हैं और वहाँ से लोगों को जोड़ लिया जाएगा। और बंगाल का जुड़ना बहुत ज़रूरी था क्योंकि जितने भी क्रांतिकारी लोग थे, जितने भी रिवॉल्यूशनरी लोग थे, सारे के सारे वो बेसिकली कलकत्ता से ही, यही बंगाल से ही बिलोंग करते थे। जितने भी प्रेस में मीडिया सुन लीजिए या फिर जो Congress से पहले Organizations थी वो, तो सारी लगभग एक तरीके से कंसंट्रेशन वो कलकत्ता में ही था, बंगाल में ही था, तो जोड़ना काफ़ी ज़रूरी था। दादा भाई नौरोजी ने यहाँ पर प्रेसिडेंटशिप की थी। Indian National Congress and National Conference ये बेसिकली मिलकर के एक हो गया। साथ ही साथ में सुरेंद्रनाथ बनर्जी की जो इंडियन एसोसिएशन है ये भी मिल गई आकर के, और इस तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने भी पहली बार यहीं पर अपना इस, इन्होंने भी इस Congress के सेशन को मेंबरशिप लिया, यहाँ पर जुड़े लोग भी आकर के। इसके अलावा इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस जो बेसिकली आईएनसी के रूप में थी, इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है आगे जा कर के इंडियन नेशनल Congress बन गई थी, तो ये भी मर्ज हो गई। 434 डेलीगेट इसमें आए थे। इन्होंने डिमांड किया था कि पब्लिक सर्विस कमीशन बना दिया जाना चाहिए, जो कि बन गया था।
तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि हो गई थी, बहुत बड़ी अचीवमेंट हो गई थी Congress वालों के लिए कि उन्होंने कुछ डिमांड किया और वो डिमांड एक्सेप्ट कर लिया गया था ब्रिटिशर के द्वारा। खैर ब्रिटिशर ये कर भी रहे थे क्योंकि इन्हें यही लगता था कि यार ऐसा है कि कुछ कुछ बातों को मान लेना चाहिए, then only we can rule them, हम लोग तभी रूल कर पाएंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर क्या है, ब्रिटिश ना बच्चों की तरीके से खिला रहे थे Congress को, और खिलाने का मतलब एक तरीके से नर्चर ही करना वाला सीन था। तो यहाँ पर जो डफरिन थे इन्होंने क्या है कि इन लोगों को फीस्ट पे बुलाया, आओ भाई पार्टी करते हैं, तो फीस्ट पर बुलाया सबको। लेकिन इस फीस्ट में जो हमारे एस एन बनर्जी साहब हैं ये नहीं गए थे, क्योंकि इनको पता था कि देखो IAS आदमी है, चीज़ों को पहले से ही देख लेगा, इतने बड़े टैलेंटेड अगर कोई लोग होंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो पर्सनालिटी को, कैरेक्टर को आदमी समझ जाता है कि किस कैरेक्टर का बंदा है और किस लिए कोई काम करा रहा है, फीस्ट बुला रहा है तो क्यों बुला रहा है, तो पहले से पता चल गया था इन्हें, तो ये गए भी नहीं थे और क्रिटिसाइज़ भी कर रहे थे। 1887 में फिर ये मद्रास में कम फिर से इसकी बैठक होती है, समिट होती है। यहाँ पर हो क्या रहा था, आप ज़रा ध्यान से समझिएगा फिर से हो क्या रहा था। ब्रिटिश 1886 के बाद से इनको अब ये दिमागी टेंशन हो गया था कि यार Congress तो स्ट्रांग हो रही है, हमने जिस लिए Congress को बनाया था वो तो उल्टा होने लग गया। हमने इसलिए बनाया था कि ताकि जो शोरगुल है मार्केट में, इंडियन पब्लिक में, वो सब शांत होगा। ये तो शोरगुल बढ़ते ही जा रहा है। ये लोग कभी मद्रास में कर रहे हैं समिट, कभी कलकत्ता में जा रहे हैं, तरह तरह की जो ऑर्गेनाइजेशन है उन सभी को ये जोड़ते जा रहे हैं। तो इनका ये दिमागी टेंशन बन गया था 1886 के बाद से। तो इन्होंने क्या किया, इनका एक ही हाथ होता था, डिवाइड एंड रूल। तो इन्होंने क्या किया, डिवाइड के नाम पे क्या किया, इन्होंने हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम हेट्रेड फैलाने की कोशिश की। और ये कहा गया कि जो Congress है उसमें मुस्लिम वगैरह लोगों के लिए कोई जगह नहीं है। और इस चीज़ की हेल्प करने के लिए आ गए हमारे सर सैयद अहमद खां। सर सैयद अहमद खां, पहले ही इनका दिमाग थोड़ा उल्टा हो गया था, तो ये कहीं ना कहीं मुस्लिमों को फेवर करना शुरू कर दिए थे। और इस कारण से भी क्या हुआ कि हिंदू मुस्लिम डिवाइड को थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश की गई। लेकिन Congress, इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया कि सर जो सैयद बदरुद्दीन तैयबजी थे इन्हीं को प्रेसिडेंट बना दिया गया और ये कहा गया कि देखो we are not against Muslims, हम लोग मुस्लिम के खिलाफ नहीं है, बल्कि मुस्लिमों को तो साथ में लेकर के चलने की बातें कह रहे हैं। ये देश डाइवर्सिटी का देश है और यहाँ पर हर एक चीज़ को अपनी, हर एक चीज़ की अपनी आइडेंटिटी है और सबकी रिस्पेक्ट भी की जाती है। इनफैक्ट बदरुद्दीन त्याबजी ने बाकी मुसलमानों को भी ये इनविटेशन दिया कि आप लोग भी आइए और यहाँ Congress से जुड़िए। तो इन्होंने अपील की to the Muslims to join hand with the other national leaders. एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि पहली बार यहाँ पर तमिल में स्पीच दी गई थी, क्योंकि देखिए मद्रास में हो रहा है, हिंदी में नहीं दिया गया है, तमिल में ही दिया जाएगा, सीधी सी बात है। सर सैयद अहमद खान ऑब्वियस सी बात है Congress के अगेंस्ट में रहेंगे, क्योंकि इनकी मेंटालिटी, इनकी आइडियोलॉजी ये थी कि this organisation is against Muslims, against the ideas of Muslim. तो ये कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन के नाम पर ये जो है अलग रह रहे थे।
इसके बाद से 1888 में इलाहाबाद में समिट होती है और जॉर्ज यूल बनते हैं इनके दिस प्रेसिडेंट, और ये पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट बनाए गए थे यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर भी अलग सीन है। यहाँ पर जॉर्ज यूल को इसलिए बनाया गया था क्योंकि देखिए इंडियंस क्या है कि जो Congress है बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रही थी। आगे बढ़ने के कारण से अब लोगों को ये डर लग रहा था कि कोई ना कोई और कोई ना कोई एक्ट बना के, कानून बना के कहीं Congress को दबा ना दिया जाए। और इस कारण से पहले एक अच्छा खासा इन्होंने स्कोर किया, काफ़ी अच्छा खासा इन्होंने काम किया। फिर उसके बाद से थोड़ा शांत पड़ने की कोशिश की गई कि चलो ठीक है थोड़ा शांत भी हो जाते हैं, अदरवाइज़ बैन लग सकता है। तो हमेशा एक थ्रेट रहता था बैन का। इस वजह से जॉर्ज यूल को आगे बढ़ाया गया और कहा गया कि आप प्रेसिडेंटशिप करिए, थोड़ा हम भी लोग सीख लेंगे। लाला लाजपत राय ने भी इस समिट में पार्टिसिपेट किया था और पहली बार इन्होंने भी Congress को ज्वाइन किया। डफरिन के साथ में एग्रीमेंट हो गया कि अब इंडिया वाले Congress में इंडिपेंडेंस को लेकर के या Congress को लेकर के प्रमोशन नहीं करेंगे। तो ये एग्रीमेंट हो गया था कि देखो ऐसा है, हम लोग जो काम करना था कर लिए, अब कोई यहाँ पर प्रमोशन वगैरह नहीं करेंगे, तो आप लोग टेंशन ना लीजिए। तो British committee of Indian National Congress बना लिया गया। फिर कहाँ पे? लंदन में। सीधे ये चले गए लंदन में, कहे कि ऐसा है अब हम इंडिया में बातें नहीं करेंगे, इंडिया में जितना काम करना था हमने कर लिया, अब हम आपकी बातें जा करके आपके ही देशवासियों को, आपके ही देश की गवर्नमेंट को बताएंगे। और आपको पता ही है कि लंदन में उस समय तक डेमोक्रेसी आ ही चुकी थी। तो डेमोक्रेसी में क्या है कि अगर कोई भी एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है कहीं पर भी, तो ऑब्वियस ही बात है उस चीज़ को बताना ज़रूरी भी होता है और उस चीज़ को क्रिटिसाइज़ भी किया जाएगा। इवन इस बात को क्रिटिसाइज़ भी किया गया था ब्रिटेन की संसद में। तो ये कमेटी बना दी गई और सीधे ये लोग इंडिया से पहुंच गए ब्रिटेन में। किस नाम पे? British committee of Indian National Congress. और यहाँ पर जा करके इन लोगों ने जो इंडिया के फेवर में जो भी चीज़ें थी उसके लिए एक बिल भी आ, मतलब दिया गया था, बिल भी लाया गया था, रिजोल्यूशन लाई गई थी। हालांकि वो रिजोल्यूशन तो ख़त्म हो गई थी, उस चीज़ को रूल आउट कर दिया गया था, लेकिन फिर अल्टीमेटली ब्रिटिश गवर्नमेंट ने खुद उस रिजोल्यूशन पर अपना एक एक्ट लेकर के आया और बाद में 1893 में वही इंडियन काउंसिल एक्ट के नाम पर सामने भी आया था। तो Indian National Congress sorry Indian Council Act 1892 आई थी बाद में। 1889 में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं? बॉम्बे में हुआ था सर विलियम वेडरबर्न, जिन्होंने ए ओ ह्यूम की जो बायोग्राफी लिखी थी वही ये हैं, ये बनाए गए थे प्रेसिडेंट। और इस सेशन में पहली बार वुमेन पार्टिसिपेट की थी, महिलाओं ने पार्टिसिपेशन किया था। सीधी सी बात है, बॉम्बे में था इस वजह से पार्टिसिपेशन किया था, दूसरी जगह पे होता तो शायद नहीं हो पाता। 1890 में बात किया जाए तो कलकत्ता में हुआ, फिरोज शाह मेहता यहाँ पर प्रेसिडेंट बनाए गए थे। इन्होंने क्या है कि इस टाइम पर ब्रिटिशर ने एक रिस्ट्रिक्शन लगा दिया कि कोई भी सरकारी आदमी अब Congress को ज्वाइन नहीं कर सकता है। तो ये एक रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया। Congress बोली ठीक है, ज़्यादा बोल नहीं सकते हैं क्योंकि एक बैन लगने का डर है। और साथ ही साथ में Congress ने एक अपना ऑब्जेक्टिव बना करके नाइन पॉइंट रेजोल्यूशन में इन लोगों ने अपना एक पॉइंट बना कर रखा गया था, जो मिलिट्री पर एक्सपेंस कर रहे हैं उसको कम करिए। और इस कारण से ब्रिटिशर ने एक कमेटी बनाई जिसका नाम था बलबई कमीशन। ये कमीशन का नाम याद रखिएगा। एक एक करके देखिए, Congress ने जो जो बातें कही थी वो मनवा ली गई थी बाद में, तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और इसीलिए Congress को बोला जा रहा है कि ए ओ ह्यूम की वो गलती नहीं थी, ए ओ ह्यूम ने कहीं ना कहीं इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में अपना कंट्रीब्यूशन दिया था। तो बलबई कमेटी ने फिर अल्टीमेटली कंट्रोल करने के लिए एक कमेटी बनाई गई और बाद में अपनी रिकमेंडेशंस वगैरह भी दी गई थी। ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी दी गई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा। इसके अलावा 1891 में फिर बनाई गई थी, जो समिट हुई थी वो नागपुर में हुई थी। इसमें आनंदा चार्लू बनाए गए थे प्रेसिडेंट। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी for the sake of the completion we have written everything here. 1892 में इलाहाबाद में समिट होती है, डब्ल्यू सी बनर्जी वापस से बना दिए जाते हैं। और ये एक्चुअल में क्या हुआ था कि इलाहाबाद में प्लान नहीं था कि करना है, ये डिसाइड किया गया था कि चलो ठीक है इंग्लैंड में वापस से करेंगे, लेकिन फेल हो गया था, चीज़ें बन नहीं पाई थी, समिट वहाँ पर हो नहीं पाई थी, तो आनन फानन में इलाहाबाद में फिर कराया गया था। इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज़ें निकल के भी नहीं आई थी। 1893 में लाहौर में हुआ, दादा भाई नौरोजी इसके वापस से प्रेसिडेंट बने और इन्होंने डिमांड किया कि जो IAS की परीक्षा है वो इंडिया में अब कराई जाए। तो बस इन्हीं के नाम पर, इन्हीं के कहने के नाम पर ब्रिटिशर मान भी गए थे और बाद में इंडियन सिविल सर्विसेज को, अ, इंडिया में कराना शुरू कर दिया गया था। 1894 में मद्रास में हुआ, अल्फ्रेड वेब बेसिकली इसके प्रेसिडेंट हुए। कुछ खास डेवलपमेंट है नहीं। 1895 में पहली बार सुरेंद्रनाथ बनर्जी बनाए गए Congress के प्रेसिडेंट। यहाँ पर क्या हुआ कि सोशल कॉन्फ्रेंस चलाई जाती थी एम जी रानाडे के द्वारा, और सुरेंद्रनाथ बनर्जी के कहने पर जो ये सोशल कॉन्फ्रेंस थी एम जी रानाडे की वो बंद कर दी गई थी, तो स्टॉप कर दिया गया सोशल कॉन्फ्रेंस को। ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके लिए। 1897 में, 1896 में कलकत्ता में समिट हुई और रहीमतुल्लाह सयानी बनाए गए थे इसके प्रेसिडेंट। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर वंदे मातरम पहली बार गाया गया था, वंदे मातरम, बंकिम चंद्र चैटर्जी, ठीक है। इसके अलावा 1897 में अमरावती में हुआ था, जो कि बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। 98 में मद्रास में ए एम बोस के द्वारा हुआ था, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। 1899 में लखनऊ में आर सी दत्त के द्वारा हुआ था। ये आर सी दत्त ने अपनी एक, अम, लिखी थी book An Essay on Indian Economy, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन्होंने क्या है कि, अ, परमानेंट रेवेन्यू सेटलमेंट के लिए डिमांड किया था, जो कि आगे जाकर के पूरा भी किया गया था। इसके अलावा लाहौर, कलकत्ता यहाँ पर भी समिट्स हुई हैं, but they are not important and that is why we are skipping it, ठीक है। 1902 में फिर सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा वापस से चेयरमैनशिप की जाती है। फिर 1903 में मद्रास में लाल मोहन घोष के द्वारा किया जाता है। फिर 1905 में ये इंपॉर्टेंट है, बनारस में होता है समिट और इसकी चेयरमैनशिप करते हैं गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले किसके गुरु हैं? ये गुरु हैं महात्मा गांधी के। वन सेकेंड, ये गुरु हैं महात्मा गांधी के। और गोपाल कृष्ण के गुरु कौन है? तो वो थे एम जी रानाडे। तो आप इस तरीके से याद कर सकते हैं, एम जी रानाडे इनके शिष्य हो गए गोपाल कृष्ण गोखले, इनके शिष्य हो गए महात्मा गांधी, ठीक है। तो डेसिपल्स की कहानी ये चल रही है। गोपाल कृष्ण गोखले ने अपनी एक, मतलब राइटिंग लिखी थी, पब्लिकेशन किया था सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी, ठीक है, बाद में इसको सोसाइटी भी बनाई गई थी। यहाँ पर जो बंगाल का डिवीज़न किया गया था उसके अगेंस्ट में रिसेंटमेंट बेसिकली ये शो किया गया था कि ये काम गलत हो रहा है। हालांकि आगे जाकर के 1911 में वापस से एनहिलेट किया जाता है, बंगाल का जो डिवीज़न किया गया था उसको ख़त्म कर दिया जाता है, रद्द कर दिया जाता है और मिला भी दिया जाता है। आगे बात किया जाए 1906 में कलकत्ता में समिट होती है, दादा भाई नौरोजी करते हैं चेयरमैनशिप, और इस समय स्वराज का वर्ड पहली बार मेंशन किया गया था, पहली बार उठाया गया था। ये ध्यान रखिएगा, स्वराज वर्ड का मेंशन किया जा रहा है, डिमांड नहीं की जा रही है, ठीक है। डिमांड अलग बात होती है, यहाँ पर केवल वर्ड लाया गया है, डिमांड बाद में होगी, क्लियर है। 1907 में सूरत में होती है समिट, राज बिहारी घोष बनाए जाते हैं इनके चेयरमैन। और इस समय क्या होता है कि जो बेसिकली एक्सट्रीमिस्ट थे और मॉडरेट्स थे दोनों अलग-अलग हो जाते हैं, दोनों के, दोनों में एक्चुअली प्रॉब्लम होती है। लाला लाजपत राय एक तरफ बनाए, डिमांड होती है कि इनको चेयरमैन बना दिए जाने चाहिए, तो इनके बारे में हम लोग अभी डिस्कस करेंगे, सो डोंट वरी, ठीक है। एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स इन दोनों को लेकर के अल्टीमेटली सूरत स्प्लिट हो जाता है। 1908 में मद्रास में रासबिहारी घोष फिर से बनाए जाते हैं। और बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि जब फूट पड़ गई थी, यहाँ पर क्या है कि टू बी कंटिन्यूड वाला सीन हो गया था, टू बी कंटिन्यूड, क्योंकि यहाँ पर सेशन में क्या है कि मारपीट एकदम हो गई। मारपीट इन द सेंस कि मारपीट नहीं हुई थी, मारपीट कहने का मतलब है कि कोई कंक्लूसिव कंसिक्वेंस निकल करके नहीं आया था, कोई एक, अ, कॉन्क्रीट रिजल्ट निकल करके नहीं आया था। तो इसी चीज़ को कंटिन्यू किया गया था नेक्स्ट ईयर कि चलो ठीक है अगली बार मिलेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद से 1909 में लाहौर में सेशन होती है, मदन मोहन मालवीय करते हैं। और इस समय इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 आती है, जिसको हम लोग बोलते हैं मॉर्ले मिंटो या मिंटो मॉर्ले सुधार, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, क्लियर है। 1910 में इलाहाबाद में होती है, विलियम वेडरबर्न को वापस से बनाया जाता है, कोई खास सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट नहीं है। 1911 में सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है, यहाँ पर कलकत्ता में होता है, यहाँ पर बिशन नारायण धर बनाए जाते हैं चेयरमैन, और इस समय जनगण मन पहली बार गाया जाता है। जनगण मन लिखा कहाँ है? ये लिखा गया है गीतांजलि में, और किसने लिखा है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा फिर, अ, 1912 में बांकीपुर में बेसिकली, अ, चेयरमैनशिप होती है, किसके द्वारा होती है? नरसिंहा के द्वारा होती है चेयरमैनशिप, पटना में ये बेसिकली है इलाका, क्लियर है। अभी हम लोगों ने बातें भी कही थी, जैसे कि यहाँ पर ए ओ ह्यूम, बेसिकली ए ओ ह्यूम की डेथ हुई थी, तो ए ओ ह्यूम के डेथ होने पर ही क्या हुआ था कि इनको फादर ऑफ Congress बोला गया था। बात कर रखे हैं ना, देखिए यहाँ पर बात कर रखे हैं, वन सेकेंड, हम्म, यहाँ पर देखिए बातें कर रखे हैं। दिस इज डाइड, यहाँ पर ये मर गए थे, और फादर ऑफ Congress बांकीपुर, और यहाँ पर रघुनाथ नरसिंह, नरसिंह राव बेसिकली ये बना दिए गए थे चेयरमैन, ठीक है। बनाए क्या गए थे, इसी सेशन में थे, और यहीं पर इन्हें बोला गया था फादर ऑफ Congress, ठीक है, father of Congress, one second, yes, father of Congress यहाँ पर बोला गया था। आगे बात किया जाए तो थर्टीन में फिर कराची में सेशन होता है, सैयद मोहम्मद बनाए जाते हैं। बाकी इसके बाद से सिक्सटीन वाली इंपॉर्टेंट है, लखनऊ में होती है इनकी मीटिंग और यहाँ पर मजूमदार जी बनाए जाते हैं, अंबिका चरण मजूमदार जी बनाए जाते हैं जो इसके प्रेसिडेंट है। लखनऊ पैक्ट होता है। अब यहाँ पर देखिए क्या होता है, एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट ये दोनों भी मिलते हैं और मुस्लिम लीग भी मिल जाती है Congress के साथ में। तो दो यहाँ पर मीटिंग हो रही है, Congress के साथ में मुस्लिम लीग और एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट भी दोनों मिल जा रहे हैं। 1917 में इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि पहली बार महिला बनी थी इसकी चेयरमैन और साथ ही साथ में फ्लैग भी मतलब फ्लैग पास किया गया था कि चलो ठीक है हमारा ये झंडा रहेगा। कौन थी? एनी बेसेंट। इंडियन नहीं है, फर्स्ट वुमेन है, फर्स्ट इंडियन वुमेन वो अलग आएंगे, सरोजनी नायडू आएंगे वो अलग सीन है, लेकिन ये इंडियन है, ध्यान रखिएगा, इस पर क्वेश्चन बने हुए हैं। 1918 में फिर बॉम्बे में होती है स्पेशल सेशन और इसके जो प्रेसिडेंट होते हैं वो होते हैं सैयद अज़न ईमान। दो सेशन हो चुकी रहती है, पहले बॉम्बे में होती है सितंबर में और फिर दूसरी दिल्ली में होती है। और जो दिल्ली में होती है उसके कौन है चेयरमैन? मदन मोहन मालवीय रहते हैं। इंपॉर्टेंट है। देखिए कई बार क्या होता है स्पेशल सेशन को लेकर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो कंफ्यूजिंग हो जाते हैं, तो इस वजह से स्पेशल सेशन जितने भी हुए उनको ध्यान रखिएगा। तीन चार स्पेशल सेशंस हुए हैं, उनको रट्टा मार के रखे रहिएगा। इसके बाद फिर अल्टीमेटली क्या होता है, 1919 में अमृतसर में होती है, मोतीलाल नेहरू इसके चेयरमैन बनाए जाते हैं। जलियांवाला बाग हो जाता है और इसके बाद से अल्टीमेटली इस जलियांवाला बाग के लिए भी डिमांड होती है कि एक कमेटी बनाई जानी चाहिए। इस कमेटी को लेकर के एक ब्रिटिश कमेटी भी बनती है जो ब्रिटिशर ने फॉलो की थी और एक इंडियन ने बनाए गए थे और इंडियन को लेकर के फिर इंडियन वालों ने भी अपना रिकमेंडेशन दिया था। जलियांवाला बाग के दौरान में हम लोग बातें करेंगे इसके बारे में और डिटेल में। इसके अलावा 1920 में नागपुर में सेशन होता है, राघवाचार्य बनाए जाते हैं इनके चेयरमैन और यहाँ पर Congress के कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट होती है और पहली बार ऐसा होता है कि भाषा लैंग्वेज के आधार पर जो प्रोविंसेस हैं उनका डिवीज़न किया जाता है। हालांकि इंडिपेंडेंस के बाद में जब बातें हो रही थी तो लैंग्वेज को नकार दिया गया था कि लैंग्वेज के बेसिस पर हम लोग स्टेट का डिवीज़न नहीं करेंगे। यहाँ पर लिखा गया है कि Congress के कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया है। My question to you, question आप लोगों के लिए है ये है कि Congress ने अपना कॉन्स्टिट्यूशन कब बनाया था? बनाएंगे तभी ना अमेंडमेंट किया जाएगा। तो Congress ने अपना कॉन्स्टिट्यूशन कब बनाया था? This is the question और आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है कि आखिर में कब बनाया गया था। This is very important thing, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में we will talk about this, next video में इसका आंसर बता दिया जाएगा। 1920 में कलकत्ता में स्पेशल सेशन होती है, लाला लाजपत राय इसके चेयरमैन रहते हैं और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को लेकर के रेजोल्यूशन पास होता है कि हाँ ठीक है, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, हम लोग कोऑपरेट नहीं करेंगे, असहयोग आंदोलन ये लाया गया था। हालांकि जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है इसकी शुरुआत के दिन ही लाला लाजपत राय की डेथ हो जाती है और इस तरीके से, लेकिन मूवमेंट को उसी दिन से शुरुआत किया जाता है। बाद में बात करेंगे कि आखिर में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में क्या हुआ था, कैसे हुआ था।
1921 में अहमदाबाद में हाकिम अजमल खान बेसिकली बनाए जाते हैं प्रेसिडेंट। एक्चुअल में प्रेसिडेंट ये नहीं रहते हैं, प्रेसिडेंट रहते हैं चितरंजन दास ही, लेकिन एक्टिंग रहते हैं हाकिम अजमल खान, क्योंकि सी आर दास उस समय रहते हैं जेल में, ठीक है। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के नाम पर इनको जेल कर दिया जाता है और इन्हीं के नाम पर रहते प्रेसिडेंट यही है, लेकिन एक्टिंग बन जाते हैं हाकिम अजमल खान। ध्यान से समझिएगा इसको। 1922 में जब गया में सेशन होता है तो उस समय चितरंजन दास आते हैं, प्रेसिडेंटशिप करते हैं और यहाँ पर स्वराज पार्टी की डिक्लेरेशन कर दी जाती है, स्वराज पार्टी एक बना दी जाती है। 1923 में काकीनाडा दिल्ली में, काकीनाडा में एक स्पेशल सेशन हुई, काकीनाडा में एक सेशन हुई थी और दिल्ली में स्पेशल सेशन हुई थी। तो बेसिकली दो सेशन हुई है यहाँ पर, काकीनाडा और दिल्ली में स्पेशल। काकीनाडा में जो ही वो मदन मोहन मालवीय ने चेयरमैनशिप किया और जो दिल्ली में स्पेशल हुआ वो अबुल कलाम आज़ाद ने यहाँ पर किया। डिक्लेरेशन हुई थी स्वराज पार्टी की कब? 1922 में। 23 में बन करके तैयार हो गई। चलो भाई इलेक्शन लड़ा जाएगा। अब यहाँ पर जाकर के प्रोविंशियल इलेक्शन लड़ना और साथ ही साथ में सेंट्रल इलेक्शन लड़ना शुरू कर दिए थे। इलेक्शन में क्या कुछ हुआ था ये हम लोग बाद में बात करेंगे, ठीक है। 24 में फिर बेलगांव में इलेक्शन मतलब समिट होती है। बेलगांव मतलब कि कर्नाटक, ध्यान रखिएगा। महात्मा गांधी इसमें बनाए जाते हैं चेयरमैन और इन्होंने क्या है अनटचेबिलिटी को टर्मिनेट कर दिया था, वैकोम सत्याग्रह को आगे बढ़ाया गया था यहाँ पर। लेकिन एक चीज़ हुई, मुस्लिम लीग जो है वो सेपरेट हो गई थी। तो this was something like very unusual, अलग चीज़ हुई थी, मुस्लिम लीग सेपरेट हो गई थी। अगली सेशन होती है 1925 में कानपुर में और इस समय इंडियन वुमेन ने पहली बार प्रेसिडेंटशिप किया। कौन थी? सरोजनी नायडू। हसरत मोहानी ने पहली बार प्रपोज किया था पूर्ण स्वराज। ध्यान रखिएगा, पूर्ण स्वराज का प्रपोजल हुआ है, डिमांड नहीं। तो कभी लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछा है पूर्ण स्वराज पहली बार आइडिया या कुछ भी पहली बार कब आया, तो आप बताएंगे हसरत मोहानी ने लेकर के आया था, पहली बार फेल हो गया था लेकिन, ठीक है। इसके अलावा विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, ये जो सॉन्ग है ये ध्वज वंदना के नाम पर इसी में एक्सेप्ट किया गया था लोगों के द्वारा, ठीक है। फिर इसके बाद से 1926 में गुवाहाटी में होता है। यहाँ पर श्रीनिवास अयंगर के द्वारा ये प्रेसिडेंटशिप होती है। खादी को कंपलसरी कर दिया जाता है। किसके लिए? यहाँ पर जितने भी Congress के लोग हैं, Congress के नेताजी लोग हैं, बोला गया कि खादी अब कंपलसरी रहेगी, खादी ही पहनना। इसीलिए Congress के जितने भी लीडर हैं वो खादी ही पहनते हैं। इवन आज की डेट में भी जो Congress के लोग हैं वो खादी ही पहनते हैं। इसके अलावा स्वराजिस्ट और नेशनलिस्ट ये दोनों वापस से मर्ज हो गए थे। बात करेंगे क्या इवेंट्स हुए थे, कैसे हुए थे। अभी तो केवल एक ओवरव्यू है और कौन सी सेशन कहाँ पे हुई है इसके बारे में है। बाकी 1927 में मद्रास में होते हैं, एम ए अंसारी यहाँ पर चेयरमैनशिप करते हैं। गो बैक साइमन कमीशन ये नारा दिया जाता है क्योंकि साइमन कमीशन आ जाता है और उसका बहिष्कार करना होता है, उनको क्रिटिसाइज़ करना होता है। 1928 में कलकत्ता में सेशन होती है, मोतीलाल नेहरू बनाए जाते हैं चेयरमैन और यहाँ पर ऑल इंडिया यूथ Congress बना दी जाती है।
कौन रहते हैं चेयरमैन इसके? इसके भी चेयरमैन रहते हैं जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू। तो यूथ Congress को लेकर के हेड करना जवाहरलाल नेहरू का ही काम था। 1929 में बड़ी ही हिस्टोरिक चीज़ हुई थी, पिताजी को पुत्र के द्वारा रिप्लेस कर दिया गया था, यानी कि जवाहरलाल नेहरू को, जवाहरलाल नेहरू ने मोतीलाल नेहरू को रिप्लेस किया। और पहली बार रेजोल्यूशन आया था पूर्ण स्वराज का। अब ये पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात यहाँ पर कही गई थी। हालांकि ये जो पूर्ण स्वराज है, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, ये भगत सिंह भी कहते थे, भगत सिंह का ही इनफैक्ट आप बोल सकते हैं कि ये डिमांड था, लेकिन खैर ये डिमांड Congress में कब आया था? ये जवाहरलाल नेहरू के टाइम पर ही आया था। सीडीएम को बेसिकली यहाँ पर मान लिया गया था और अल्टीमेटली 26 जनवरी को एज अ इंडिपेंडेंस डे घोषित कर दिया गया था। 1930 में क्या हुआ? 1930 में सॉल्ट सत्याग्रह हुआ था, कोई भी मीटिंग नहीं हो पाई थी क्योंकि सब लोग जेल में बंद थे। फिर 1931 में यहाँ पर समिट होती है, कराची में होती है, वल्लभ भाई पटेल इसके, उम, प्रेसिडेंट होते हैं। और यहाँ पर फंडामेंटल राइट को लेकर के और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्रेस को लेकर के रेजोल्यूशन बनाया जाता है। इसके अलावा गांधी इरविन पैक्ट भी होता है कि चलो ठीक है अगली बार मीटिंग में, अ, चले जाइएगा, सेकेंड, अ, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी इरविन के बीच में एक समझौता भी हो जाता है। गांधी नॉमिनेटेड, नॉमिनेट हो जाते हैं कि चलो ठीक है अगली बार जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होगा उसमें Congress का रिप्रेजेंटेशन करेंगे कौन? हमारे गांधी जी, ठीक है। 1933 में फिर कलकत्ता में समिट होती है और मालवीया जी को इलेक्ट हो जाते हैं मालवीया जी, लेकिन नलिनी सेन गुप्ता ये प्रेसिडेंट बनती हैं। ध्यान ये रखिएगा, ये जो नलिनी सेन गुप्ता हैं ये एक्चुअल में ब्रिटिशर हैं, ठीक है, लेकिन इंडियन के साथ में शादी हो जाती है और इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में भी ये जुड़ जाती हैं। यहाँ पर हरिजन सेवक संघ एक बना दिया जाता है और हरिजन मैगजीन भी लगा दी जाती है। हरिजन मैगजीन बेसिकली यहाँ पर स्टार्ट की जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद से 1934 में ये बॉम्बे में सेशन होती है, राजेंद्र प्रसाद होते हैं इनके, और यहाँ पर Congress सोशलिस्ट पार्टी बना दी जाती है, ठीक है। 1936 में फैजपुर में सेशन होता है, जवाहरलाल नेहरू यहाँ पर चेयरमैनशिप करते हैं और पहली बार ये गांव में हुआ था सेशन। गांव में हुआ है तो कुछ ना कुछ गांव टाइप की चीज़ें की जाएंगी। यहाँ पर 13 पॉइंट एजेंडा लाया गया था रूरल प्रोग्राम के लिए, गांव के डेवलपमेंट और गांव में कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें होंगी, इसके लिए 13 पॉइंट एजेंडा लाया गया था। ये भी देखिए आपके लिए बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि किस सेशन में 13 point agenda of rural programme आया था, तो आप बता देंगे फैजपुर में, जो कि बेसिकली गांव में हुई थी। एटीन नाइन, 1938 में अल्टीमेटली हरिपुरा में होती है, सुभाष चंद्र बोस इसके चेयरमैन होते हैं। इन्होंने क्या है, नेशनल प्लानिंग कमीशन बना दी थी और यही है प्लानिंग कमीशन का पुराना स्वरूप आप बोल सकते हैं। नेहरू के अंडर में बेसिकली ये चेयरमैनशिप, नेहरू के अंडर में बेसिकली ये सेटअप किया गया था। टोटल मिलाकर के 15 मेंबर बनाए गए थे कि किस तरीके से आगे इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स वगैरह हमें करना होगा। इसके अलावा एजुकेशन के लिए ऑल इंडिया बोर्ड बना दिया गया था। क्लियर। प्रिंसली स्टेट भी इसमें इंक्लूड कर दिए गए थे। पहली बार ऐसा हुआ था कि Congress में प्रिंसली स्टेट आकर के बैठे थे, ठीक है। 1939 में त्रिपुरी समिट होती है, सुभाष चंद्र बोस यहाँ पर फिर से चेयरमैन चुने जाते हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पर असिस्टेंस हो जाता है, थोड़ा सा ईगो क्लैश होता है, तो बोस जो है इलेक्ट होते हैं लेकिन रिज़ाइन कर देते हैं। क्यों? क्योंकि गांधी जी चाहते थे पट्टाभि सीतारमैया बने और ये हार जाते हैं। हार जाने के कारण से गांधी जी ये खुद की डिफीट मान लेते हैं और कहीं ना कहीं ये भी अपने आप को अब शायद डोमिनेट कर रहे हो या जो भी चीज़ें हो, whatever the thing is, don't go into that, लेकिन फिर भी अल्टीमेटली सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया और रिज़ाइन करके ये चले गए फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने। फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने कहीं ना कहीं इनको भी लगता था कि ये जो Congress है उसका तरीका में भी सही न हो एंड uh, काफ़ी टाइम टेकिंग प्रोसेस है और इसलिए इन्होंने जाकर के अपना अलग तरीका चुना। सुभाष चंद्र बोस एक्चुअल में क्या है कि बहुत ही टैलेंटेड, बहुत ही अलग टाइप के आ, कह सकते हैं पर्सनालिटी थे। IAS इन्होंने इन्होंने भी एग्जामिनेशन दिया था और इवन इन्होंने इंटरव्यू में उस समय के इक्विवेलेंट जितना भी नंबर लेकर के आए थे उसके प्रपोर्शन में आज तक कोई भी नंबर इंटरव्यू में स्कोर नहीं कर पाया है। तो इसलिए कहा जाता है कि बहुत ही टैलेंटेड और बहुत ही डिफरेंट पर्सनालिटी के थे और काफ़ी एक तरीके से ब्रेव, काफ़ी क्लियर और काफ़ी कॉन्फिडेंट भी थे और इसी तरीके से इसीलिए तो ये सारी चीज़ें किए गए थे। राजेंद्र प्रसाद को अल्टीमेटली अपॉइंट कर दिया जाता है और चेयरमैन बन जाते हैं कौन? ना तो पट्टाभी सीतारमैया, ना तो सुभाष चंद्र बोस, बन जाते हैं राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, 1940 में रामगढ़ महाराष्ट्र में अबुल कलाम आज़ाद बनाए जाते हैं चेयरमैन और ये अगले पाँच सालों के लिए रहते हैं, क्योंकि अगले पाँच साल क्या चलने वाला है? Quit India movement. जैसे ही क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट होता है, वैसे ही ब्रिटिशर्स चला देते हैं operation zero hour. Zero hour का मतलब तुरंत तुरंत के तुरंत जितने भी लीडर हैं Congress के हैं, जहां पर भी जो भी मूवमेंट कर रहा है सबको जेल में भर दिया जाए। तो ये था ऑपरेशन ज़ीरो आवर। ठीक है, फिर उसके बाद से अगले पाँच साल तक के लिए कोई सबमिट नहीं हुई थी क्योंकि और बना दिए गए थे अबुल कलाम आज़ाद को ही कि आप ही देखते रहिएगा। 46 में मेरठ में सबमिट होती है, आचार्य कृपलानी बनाए जाते हैं, लेकिन आचार्य कृपलानी 1947 में देखिए हम लोग आज़ाद हो चुके हैं। आज़ाद होने के बाद में नवंबर 1948 में इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था। रिज़ाइन करने के बाद में कुछ समय के लिए टेम्प्ररी पीरियड के लिए राजेंद्र प्रसाद को वापस से बना दिया गया था। हालांकि 1950 में बाद में जब इन्हें प्रेसिडेंट बना दिया गया था तो इसको खाली कर दिया गया था। तो लास्ट सेशन हुई थी बिफोर इंडिपेंडेंस, और कभी भी अगर पूछा है लास्ट सेशन के दौरान में Congress का चेयरमैन कौन था तो आप बताएंगे आचार्य कृपलानी। ठीक है, इसके बाद से 48 में जयपुर में सेशन हुई थी, पट्टाभी सीतारमैया थे, पहला सेशन हुआ था आफ्टर इंडिपेंडेंस। अब देखिए इसके बाद से क्या कुछ चीज़ें वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कहाँ कहाँ पर हुआ है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। 50 में वापस से नासिक में होती है और यहाँ पर पुरुषोत्तम दास टंडन को बनाया जाता है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं। हम लोग बात करेंगे जब हम लोग आफ्टर इंडिपेंडेंस के बारे में बात करेंगे और जब पार्टीशन के बारे में बातें चल रही थी उस समय पुरुषोत्तम दास टंडन का नाम बहुत ज़्यादा मतलब आएगा, तो बातें करेंगे हम लोग, ठीक है। 51 में दिल्ली में होता है, जवाहरलाल नेहरू बनाए जाते हैं और इनफैक्ट ये रहते हैं 54 तक, ठीक है। अब देखिए जगह वगैरह याद करने की ज़रूरत नहीं है, just for the sake of idea कि क्या क्या चीज़ें हैं इसलिए यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया है। 55 में जैसे कि आबादी में होता है यूएन डेबार। अब देखिए हर साल अभी भी समिट्स हो रही हैं, लगभग हर साल समिट हो रही हैं और ये Congress पार्टी की समिट हो रही हैं, लेकिन बाद में ये समिट जो है इर्रेगुलर हो गया। इर्रेगुलर होने के बाद में अल्टीमेटली फिर Congress ने ये डिसाइड कर लिया कि अब हमें एनुअल समिट करने की ज़रूरत ही नहीं है, और इसी कारण से Congress जो पार्टी है after independence and after this you can say independence democracy उन्नीस सौ पचास साठ के बाद से धीरे धीरे Congress में स्प्लिट आना शुरू हो गया और Congress कई सारे पार्ट में स्प्लिट हो गई। अब उसमें कुछ मार्क्सवादी बन गए, कुछ कम्युनिस्ट बन गए और कुछ जो है अलग तरीके की विचारधारा लेकर के हो गए। Even today also if you can see Congress में थोड़ी प्रॉब्लम है एंड uh, हो सकता है फ्यूचर में हमें एक और नया स्प्लिट देखने को मिल जाए। तो ये चीज़ थी पूरी जो Congress सेशंस के बारे में थी और काफ़ी डिटेल में और काफ़ी सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। कुछ और भी चीज़ें हैं, केवल और केवल ऑर्गेनाइजेशन और उनके नाम याद कर लीजिएगा कि Congress के बाद और कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन 1885 के बाद कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए हैं। जैसे एक बनाई गई थी यूनाइटेड इंडिया पैट्रियाटिक एसोसिएशन, किसके द्वारा? सर सैयद अहमद खां के द्वारा अलीगढ़ में। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी पता ही आपको, गोपाल कृष्ण गोखले बॉम्बे में। होम रूल लीग ये भी आपको पता ही होगा, एनी बेसेंट मद्रास में और लाला लाजपत राय पंजाब में बना रखे थे। यूपी किसान सभा गौ, गौरी शंकर और इंद्र नारायण ने बनाया था। इसके अलावा अहमदाबाद टेक्सटाइल एसोसिएशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बिल्कुल अलग है, क्योंकि यहाँ पर महात्मा गांधी आएंगे, ठीक है। महात्मा गांधी ने अहमदाबाद में ये स्टार्ट किया था, अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन। इसके अलावा नेशनल लेबर फेडरेशन, ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने बनाया था कलकत्ता में। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, वो communist party of people society बनाई गई थी एम एन रॉय के द्वारा ताशकंद में। सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी, अब देखिए सर्वेंट्स ऑफ इंडिया यहाँ पर है, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया और सर्वेंट्स ऑफ पीपल ये अलग है, ठीक है। ये बनाई गई थी servants of people Lala Lajpat Rai के द्वारा लाहौर में, ठीक है। इसके बाद अवध किसान सभा, ये रामचंद्र और जवाहरलाल नेहरू के द्वारा बनाई गई थी प्रतापगढ़ में, प्रतापगढ़ इलाहाबाद के पास में पड़ता है। इंडियन ट्रेड यूनियन Congress, ये एन एम जोशी लाला लाजपत राय के द्वारा लखनऊ में बनाई गई थी। इसी तरीके से कम्युनिस्ट ग्रुप ऑफ इंडिया, अब देखिए कम्युनिस्ट पार्टी ये एम एन रॉय के द्वारा बनाई गई है और कम्युनिस्ट ग्रुप ये किसके द्वारा, ये नेल्ली सेन गुप्ता कलकत्ता में बनाया गया था। नेल्ली सेन गुप्ता वही है जो मदन मोहन मालवीय को रिप्लेस करके 1933 में चेयरमैनशिप की थी। बात करेंगे, ये भी बड़ी ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, इन्होंने भी काफ़ी अपनी एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन दिए थे। बीइंग अ ब्रिटिशर ऑल्सो, ये ब्रिटिशर होते हुए भी इन्होंने काफ़ी कुछ इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। इसके अलावा स्वराज पार्टी है, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने बनाया था। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस, और इसको बनाया गया था के वी हेडगेवार के द्वारा।
ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस बनाई गई थी लेडी सदाशिव अय्यर के द्वारा, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वुमेन के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। आगे बात करें श्रमिक स्वराज पार्टी काजी नसरुल इस्लाम के द्वारा बनाया गया था। खुदाई खिदमतगार पता ही आप लोगों को, ये red shirts Khan Abdul Ghaffar Khan. Congress socialist party बनाई गई थी आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा। प्रगतिशील, प्रगतिशील लेखक संघ बनाया गया था ये मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लखनऊ। लेखक मतलब वही राइटर हो गए और राइटर का मतलब मुंशी प्रेमचंद, बात ही खत्म, ठीक है। तो ये तो मेरे ख्याल से सबसे आसान होगा याद करना आपके लिए। इसके अलावा इंडियन बोल्शेविक पार्टी, अगेन देखिए कम्युनिस्ट की ही एक विचारधारा होती है, बोल्शेविक पार्टी बनाई गई थी एन डी मजूमदार के द्वारा कलकत्ता में। Radical democratic party M N Roy के द्वारा ये भी बनाई गई थी कलकत्ता में ही। इसके अलावा इंडियन बोल्शेविक लेनिन पार्टी, ये अलग विचारधारा हो गई, बोल्शेविक के बाद में बोल्शेविक लेनिन वाली जो पार्टी है अजीत रॉय के द्वारा और इंद्र सेन के द्वारा कलकत्ता में। और क्रांतिकारी समाजवादी पार्टी, इनफैक्ट ये आज भी एग्जिस्ट करती है और ये बनाई गई थी सोमेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा कलकत्ता में, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं और जितनी भी चीज़ें हो सकती थी Congress, before Congress, after Congress, Congress की summit and the significant developments under the Congress summits, इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, ठीक है। किसी को कोई डाउट होगा तो अपने डाउट को ईमेल करके या टेलीग्राम करके आप पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल और ईमेल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ जा करके आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा पीडीएफ्स और कुछ और भी वीडियोस को एक्सेस करने के लिए आप मेंबरशिप ले सकते हैं यूट्यूब पर, और मेंबरशिप लेकर के अनलिमिटेड वीडियोस और बाकी सारी चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ों को भी आप एक्सेस कर सकेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.